हेलो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं aloo baingan ki sabji। Aloo baingan ki sabji बनाने के लिए दो बड़े बैंगन, चार पाँच आलू लेने हैं। उनको अच्छे से धो लेना है। फिर हम बैंगन को लेंगे, बैंगन को लंबे लंबे काटेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में और पीछे से ये हटा देंगे टैलिस की और छोटे छोटे टुकड़ों में हम बैंगन को काट लेंगे। बैंगन हमने काट लिए हैं छोटे छोटे टुकड़ों में। बैंगन हमारे कट गए हैं, आलू को भी छील के अच्छे से काट लेंगे, फिर इनको अच्छे से वाश कर लेंगे। दो तीन बार पानी निकाल लेंगे इनका अच्छे से, जो इसमें मिट्टी वगैरह होगी वो निकल जाएगी। और ये अच्छे से वाश भी हो गए हैं हमारे आलू बैंगन। अब हम एक कटोरी लेंगे और प्याज को अच्छे से साफ़ कर लेंगे, उसका छिलका निकाल के फिर अच्छे से बारीक बारीक काट लेंगे प्याज को। प्याज भी हमारी कट गई है। अब हम तीन चार हरी मिर्च लेंगे, तीन चार हरी मिर्च को बारीक बारीक काट लेंगे। ये हमने काट लिया है बारीक बारीक। अब एक अदरक का टुकड़ा लेंगे, उसको भी हम बारीक बारीक काट लेंगे। ये कट के तैयार है। अब हम गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल हो गया है, तेल हो गया है तो हम उसमें जीरा डाल देंगे। उसमें कटी हुई प्याज, अदरक, हरी मिर्च भी डाल देंगे। उसको अच्छे से भूनेंगे जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती। ये गोल्डन ब्राउन हो गई है तो हम टमाटर भी डाल देते हैं। टमाटर में के ऊपर हम कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्च और नमक स्वाद अनुसार डाल देते हैं और इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और थोड़ा सा हींग भी डाल देते हैं इसमें। अब इनको जब तक भुनेंगे जब तक ये तेल नहीं छोड़ देते। तेल छोड़ दिया है टमाटरों ने। अब हम इसमें कटे हुए आलू बैंगन डाल देते हैं। आलू बैंगन भी हमने डाल दिए हैं। अब इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। हम इनको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। इनमें मसाला बैंगनों में, आलू बैंगनों में लग जाएगा, अच्छे से मसाला मिक्स हो जाएगा। ये हमारा आलू बैंगन में मसाला मिक्स हो गया अच्छे से। अब इसको हम दस पाँच मिनट के लिए ढक के रख देते हैं। पाँच मिनट बाद देखते हैं। अब इनको मिक्स करते हैं अच्छे से। ये लगे नहीं, हम तो बीच बीच में चलाते रहेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। फिर ढक देते हैं हम इसको अच्छे से मिक्स करके। ये हमने ढक दिया। पाँच मिनट बाद फिर देखते हैं हमारी सब्ज़ी हो गई है। ये देखिए आलू भी इसमें मैश हो गए अच्छे से और बैंगन भी मैश हो गए अच्छे से। तो आलू की बैंगन की सब्ज़ी हमारी तैयार है। अब हम इसमें गरम मसाला डाल देते हैं, कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। ये हमने डाल दिया है। सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है हमारी। अब हम एक कटोरी में निकाल लेते हैं। Aloo baingan ki sabji हमारी कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसमें। और आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना।